प्रदेश पर में गर्मी के मौसम के चलते तापमान बढ़ता जा रहा है और गर्मी के मौसम में लोगों की पसीने छूट रहे हैं वही मंडी जिला में भी गर्मी का कहर बढ़ता जा रहा है और पेजल योजनाओं के माध्यम से होने वाली जलापूर्ती प्रभावित हो रही है मंडी जिला उपायोकत रिगवेद ठाकुर ने कहा कि पिछले 10-15 दिनों से कोई बारिश नहीं हुई है जिसके चलते गर्मी का असर बढ़ता जा रहा है जिसके कारण जिला भर में जलापूर्ती प्रभावित हो रही है उन्होंने कहा कि गर्मी के मौसम में पानी की समस्या को लेकर जिला प्रशासन और विभाग पुरी तरह से स्तरक है और इस समस्या का हल निकालने के लिए प्रयास के जा रहे हैं ताकि लोगों को कम से कम असुविधा का सामना करना पड़े इस विशेय में हम भी इस बात से अगत है जो आई पीएज डिपार्टमेंट है ये भी पूरी कोशिश कर रहा है कि कुछ ना कुछ जो है अटर्नेटिव अरेंडमेंट जो है वो लोगों को प्रवाइड करें ताकि बरसात तक हमारे पास दिवस्ताना इस विशेय में अगर जैसे जरुवत पढ़ रही है तो टैंकर्स में डिप्लॉय करने के कर आवशक्ता बढ़ेगी उसको डिप्लॉय किये जाएंगे तो हर संबब जो है हमारे तरव से पूर सरकार के तरव से प्रहास किये जा रहे हैं कि लोगों को कम से कम आसुविदा हो सके उन्होंने कहा कि जहाँ जहाँ पानी की भारी किलत हो रही है वहाँ पर आवशक्ता पढ़ने पर टैंकरों के माध्यम से पानी की आपूरती की जाएगी ताकि लोगों को रहत मिल सके वही उपायोक्त मंडी रिगवेद ठाकुर ने कहा कि वनों में आग लगने के कारण वनसबदा की भी क्षती हो रही है उन्होंने लोगों से आहवान किया कि वेस तरक रहें क्योंकि आग लगने से वनसबदा का भी नुकसान हो रहा है उन्होंने कहा कि हालां कि विफा के करमचारी इस तरह की घटनाओं के प्रतीस तरक हैं और पूरा प्रयास कर रही है दूसरे विशे में कई जगा पर जो है वो जंगलों में आग लगाई जारी है और बैसी में पानी की कम दरता है और आग जो है वो काफी ज़्यादा स्प्रेड भी हो रही है तो मेरा सभी लोगों से अन्रोथ है कि क्रिपया जो है सावधानी रखें इस तरह की घटिवीदी ना करें ताकि क्योंकि इसका नुकसान जो है काफी जादा हो सकता है और वन विभाग के हमारे सभी अधिकारी करमचारी पूरी तियारी में है तो कहीं पर भी इस तरह से जो